दोस्तों 20 नवंबर 2024 को महाराष्ट्र के 288 सीटों पर और झारखंड के 38 सीटों पर मतदान हुए। आने वाले पाँच साल का नतीजा ईवीएम के ज़रिए चुनाव आयोग के बस्ते में बंद कर दिया गया। लेकिन क्या आप जानते हैं, इस बटेंगे तो कटेंगे और एक रहेंगे तो सेफ़ रहेंगे के नारे के पीछे महाराष्ट्र की राजनीति में जितनी अभी के वक्त में उठा पलट हुई, दो समुदाय का प्रयोग कर दोनों महागठबंधन ने अपने गढ़ को स्थापित करने का पुरजोर प्रयास किया। उससे कहीं ज़्यादा महाराष्ट्र को मराठी भाषी राज्य बनाने के लिए एक वक्त में राजनीतिकरण किया गया था। जी दोस्तों, शिवसेना की पहचान आज भले ही दो विभाजित चिन्हों से होती हो, लेकिन शिवसेना को अस्तित्व में लाने वाले बालासाहेब ठाकरे ने महाराष्ट्र की राजनीति की हवा बदलने में क्या सहयोग दिया था और उस वक्त की कांग्रेस ने किस तरह महाराष्ट्र के हिंदुओं को दिल जीत कर अपने गढ़ स्थापित किए थे, आइए आपको विस्तार से इस वीडियो में बताते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewScoop पर, आपके साथ मैं गेटी भाव्या। महाराष्ट्र की पहचान हिंदुस्तान में राजनीतिक ताकत वाले राज्य के अलावा देश की बड़ी आबादी को रोजगार देने वाले सूबे के रूप में भी होती है। जब महाराष्ट्र में विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं तो इस बड़े राज्य का चुनावी इतिहास क्या है, इसे जानना जरूरी है। इसके साथ ही भारत के विभाजन से पहले कैसे एक मराठी भाषी राज्य की मांग उठी और महाराष्ट्र कैसे बना, महाराष्ट्र में पहले कांग्रेस का वर्चस्व और उसके बाद हिंदुओं की राजनीति के सहारे बीजेपी और शिवसेना का उदय। 2014 में बीजेपी और शिवसेना की सरकार के आने और शिवसेना और एनसीपी के विभाजन से लेकर मौजूदा राजनीति पर इस वीडियो में हम बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों 1920 का दशक था जब एक संयुक्त मराठी भाषी राज्य की मांग पहली बार उठी, मतलब एक ऐसा राज्य जिसकी भाषा मराठी हो, जैसा कि दक्षिण के कई राज्यों में आज पारित किया गया है। आजादी के बाद इस मांग ने जोर पकड़ा और उन्नीस सौ तिरपन में मराठी नेताओं ने बॉम्बे प्रोविंस, विदर्भ और मराठवाड़ा को एक करने वाले नागपुर समझौते पर दस्तखत भी कर डाले, जबकि दूसरी ओर गुजराती समुदाय ने भी एक अलग राज्य की मांग के लिए आंदोलन चला दिया। बॉम्बे शहर इन दो आंदोलन के बीच पूरी तरह से उलझ कर रह गया। गुजरातियों ने बॉम्बे शहर को बनाने में बड़ा योगदान दिया था, लेकिन बॉम्बे के आसपास मराठी भाषा बोलने वाली बड़ी आबादी थी। यहाँ तक कि उस वक्त ऐसा भी विचार आया था कि बॉम्बे को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया जाएगा और प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने इसे लेकर एक ऐलान भी किया था। लेकिन 1956 में राज्य पुनर्गठन आयोग आया और उसने सिफारिश की कि बॉम्बे को दुभाषी राज्य, मतलब एक ऐसा राज्य जहां दो भाषाएं बोली जाती है, ही रहना चाहिए। ये कहा गया कि बॉम्बे के बनने में गुजराती और मराठी समुदाय का अहम योगदान है। राज्य पुनर्गठन आयोग ने विदर्भ को राज्य का दर्जा देने की सिफारिश की थी, लेकिन तत्कालीन केंद्र सरकार ने इसे मानने से मना कर दिया और विदर्भ और मराठवाड़ा को मिलाकर बॉम्बे राज्य का हिस्सा बना दिया। लेकिन इससे ना तो गुजराती लोग खुश थे और ना ही मराठी, और अलग-अलग राज्य के लिए उनका आंदोलन जारी रहा। जब यह आंदोलन तेज हुआ तो केंद्र सरकार को उनकी मांग को मानना पड़ा और 1 मई 1960 दोस्तों, उस दिन बॉम्बे राज्य का बंटवारा हो गया। इसे नए राज्य बने महाराष्ट्र और गुजरात। बॉम्बे राज्य में जो तीन सीटें हुआ करती थी, उसमें से इन्हें दो और 132 सीटें मिली। आज़ादी के बाद बॉम्बे में कांग्रेस ही एकमात्र बड़ी राजनीतिक ताकत थी। जब पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन बावन में विधानसभा चुनाव हुए तो कांग्रेस को बड़ी जीत मिली और मोरारजी देसाई बॉम्बे के पहले मुख्यमंत्री बने। 1955 और 56 में जब संयुक्त महाराष्ट्र के लिए आंदोलन रफ्तार पकड़ चुका था, तब एक बड़ी घटना हुई थी। बॉम्बे शहर में पुलिस की गोलीबारी में 100 से ज्यादा प्रदर्शनकारियों की मौत हो गई थी। इसे लेकर मोरारजी देसाई की आलोचना हुई और उन्हें मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़कर केंद्र की राजनीति में जाना पड़ा। उनकी जगह पर सतारा से विधायक यशवंत राव चौहान को मुख्यमंत्री बनाया गया। चौहान के नेतृत्व में ही कांग्रेस ने उन्नीस सौ सत्तावन का विधानसभा चुनाव लड़ा और दो सौ चौंतीस सीटें जीती, क्योंकि 1960 में बॉम्बे राज्य के बंटवारे के बाद महाराष्ट्र और गुजरात का गठन हो चुका था। इसीलिए महाराष्ट्र बनने के बाद पहली बार उन्नीस सौ बासठ में विधानसभा के चुनाव हुए। तब कांग्रेस को बड़ी जीत मिली और मारोतराव संभीसियो कन्नमराव मुख्यमंत्री बने। लेकिन अगले ही साल उनका निधन हो गया और उसके बाद वसंतराव नाइक मुख्यमंत्री बने और लगभग 12 साल तक इस पद पर रहे। उन्नीस सौ सड़सठ का चुनाव भी कांग्रेस जीती, लेकिन उन्नीस सौ उनहत्तर में कांग्रेस में विभाजन हुआ और पार्टी मोरारजी देसाई के नेतृत्व वाले कांग्रेस ओ और पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की अगुवाई वाले कांग्रेस आर में टूट गई। कांग्रेस के बंटवारे का भी महाराष्ट्र की पार्टी में कोई असर नहीं पड़ा और 1972 में विधानसभा चुनाव में इंदिरा गांधी की कांग्रेस आर ने 270 में से 222 सीटें जीत ली। आपात का ऐलान होने से पहले तत्कालीन मुख्यमंत्री वसंतराव नाइक को हटाया गया और उनकी जगह इंदिरा गांधी और उनके बेटे संजय गांधी के भरोसेमंद शंकर राव चौहान को मुख्यमंत्री बनाया गया। 1977 के लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र में कांग्रेस के खराब प्रदर्शन के बाद शंकर राव चौहान मुख्यमंत्री की कुर्सी से हट गए और उनकी जगह वसंत दादा पाटिल को ये जिम्मेदारी दी गई। उन्नीस सौ सड़सठ में युवा नेता शरद पवार ने कांग्रेस का साथ छोड़ दिया और कांग्रेस सोशलिस्ट बनाई और जनता पार्टी के साथ हाथ मिलाकर राज्य के सबसे युवा मुख्यमंत्री बने। लेकिन जनवरी 1980 में जब इंदिरा गांधी फिर से प्रधानमंत्री बनी तो उन्होंने शरद पवार की सरकार को बर्खास्त कर दिया। इसके बाद हुए चुनाव में कांग्रेस सत्ता में वापस आई और कांग्रेस में ए आर अंतुले को महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बनाया गया। अंतुले मुस्लिम समुदाय से आने वाले महाराष्ट्र के पहले और आखिरी मुख्यमंत्री भी थे दोस्तों। इसके बाद 1985 और 1990 में भी महाराष्ट्र में कांग्रेस की सरकार बनी, लेकिन इस दौरान कई नेताओं के बीच मुख्यमंत्री को लेकर लड़ाई चलती रही और आठ नेताओं ने मुख्यमंत्री की कुर्सी संभाली। सोचिए दोस्तों, 1946 में शरद पवार कांग्रेस में फिर लौट आए। यही वो वक्त था जब महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार, घोटाले के साथ ही मुंबई में क्रिमिनल गैंग का आतंक और सांप्रदायिक तनाव भी चरम पर था। इस दौरान राज्य में दक्षिणपंथी राजनीति ताकतवर हुई। कार्टूनिस्ट से नेता बने बालासाहेब ठाकरे ने उन्नीस सौ सड़सठ में मराठा राष्ट्रवाद के नाम पर शिवसेना का गठन किया और 1980 में बीजेपी के जन्म के बाद इन दोनों में नजदीकियां बढ़ी। उन्नीस सौ पचासी और 1990 में दोनों ने मिलकर चुनाव लड़ा। उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद के ध्वंस और उसके बाद मुंबई में हुए सांप्रदायिक दंगों और धमाकों ने हिंदुत्व की राजनीति के मजबूत होने का रास्ता तैयार किया और पहली बार शिवसेना बीजेपी का गठबंधन महाराष्ट्र के भीतर में आया और इन्हें तिहत्तर और पैंसठ सीटें मिली। शिवसेना के नेता मनोहर जोशी मुख्यमंत्री बने, जबकि बीजेपी की ओर से गोपीनाथ मुंडे उप मुख्यमंत्री बने। इस जीत का नायक शिवसेना के सुप्रीमो बाला साहेब ठाकरे और बीजेपी के युवा नेता प्रमोद महाजन को माना गया। शरद पवार एक बार फिर कांग्रेस छोड़कर चले गए और उन्होंने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी का गठन किया। 1999 के महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में एनसीपी, कांग्रेस और शिवसेना बीजेपी गठबंधन ने चुनाव लड़ा, लेकिन किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला तो कांग्रेस और एनसीपी ने मिलकर सरकार बनाई। विलास राव देशमुख मुख्यमंत्री बने, जबकि एनसीपी के नेता छगन भुजबल उस सरकार के उप मुख्यमंत्री बने। कांग्रेस एनसीपी के गठबंधन ने अगले पंद्रह साल तक राज्य की सरकार चलाई। इस दौरान विलासराव देशमुख दो बार मुख्यमंत्री बने, जबकि सुशील कुमार शिंदे, अशोक चौहान और पृथ्वीराज चौहान को भी मुख्यमंत्री बनने का मौका मिला। जबकि दोस्तों 2014 में राज्य की राजनीति में बड़ा बदलाव हुआ, जब बीजेपी अकेले दम पर सबसे बड़ी पार्टी बनी। बीजेपी, शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस सभी ने अलग अलग चुनाव लड़ा। बीजेपी ने अकेले दम पर 122 सीटें जीती और शिवसेना के समर्थन से राज्य में सरकार बनाई और देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री बने। ये पहला मौका था जब बीजेपी का कोई भी नेता महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बना था। बीजेपी से अलग हुए उद्धव एमवीए ने सरकार बनाई 2019 के विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद। जब मुख्यमंत्री पद को लेकर शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे अड़ गए तो शिवसेना ने बीजेपी से अपने रास्ते अलग कर लिए। शिवसेना ने कांग्रेस और एनसीपी के साथ हाथ मिलाया और एक नया गठबंधन महाराष्ट्र की राजनीति में आया, जिसे महाविकास अघाड़ी का नाम दिया गया। एमवीए की सरकार में उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री बने, जबकि शरद पवार के भतीजे अजीत पवार को उप मुख्यमंत्री बनाया गया। जून 2022 में शिवसेना में एक बड़ी बगावत हुई, जब एकनाथ शिंदे अपने समर्थक विधायकों के साथ उद्धव ठाकरे से अलग हो गए और एमवीए की सरकार गिर गई। एकनाथ शिंदे को बीजेपी के समर्थन मिला और राज्य में एकनाथ शिंदे की शिवसेना और बीजेपी ने मिलकर सरकार बनाई। इस सरकार में एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री बने, जबकि देवेंद्र फडणवीस उप मुख्यमंत्री बने। 2023 में महाराष्ट्र की राजनीति में फिर से एक बड़ा घटनाक्रम हुआ, जब अजीत पवार ने अपने चाचा शरद पवार से बगावत कर डाली और बीजेपी एकनाथ शिंदे की शिवसेना के साथ हाथ मिला लिया। अजीत पवार को सरकार में उप मुख्यमंत्री बनाया गया। मौजूदा वक्त में महाराष्ट्र में एमवीए गठबंधन, जिसमें कांग्रेस, शिवसेना, यूबीटी और एनसीपी है शरद पवार की, जबकि महायुति गठबंधन, जिसमें बीजेपी के अलावा एकनाथ शिंदे की शिवसेना और अजीत पवार की एनसीपी शामिल है, और ये दोनों महागठबंधन मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। 20 नवंबर को वोटिंग हुई है और 23 नवंबर को इसके नतीजे आने बाकी हैं। महाराष्ट्र के राजनीति में नया इतिहास रचाने कौन सी पार्टी सत्ता में बैठेगी, ये देखना तो बहुत दिलचस्प होगा दोस्तों, और बाकी भी है। आप भी हमारे साथ जुड़े रहिएगा। इस रिपोर्ट पर आप क्या विचार रखते हैं? इस महाराष्ट्र की राजनीतिक इतिहास के बारे में आप क्या सोचते हैं? नीचे कमेंट सेक्शन में हमें जरूर साझा करें। बाकी देश दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए NewScoop से जुड़े रहें। धन्यवाद।